नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime TV और मैं हूं आपके साथ मुस्कान अजमानी। रुख करेंगे यूपी की बड़ी खबरों की ओर। अयोध्या में हनुमानगढ़ी के महंत बलराम दास जी से हमारे संवाददाता ने प्राचीन इतिहास और दीपोत्सव की तैयारी को लेकर खास बातचीत की है। आइए आपको सुनाते हैं इस दौरान उन्होंने क्या कुछ कहा है।
ठाकुर, एक बार फिर से हम प्रभु श्री राम की नगरी अयोध्या में, धर्म नगरी अयोध्या में हम जहाँ बैठे हैं हनुमानगढ़ी, बलराम दास जी आज हमारे साथ में मौजूद हैं और हनुमानगढ़ी के महंत भी हैं। हम इनसे बात करेंगे दीपोत्सव की तैयारी के बारे में, जो तैयारियां चल रही हैं दीपोत्सव का, और हनुमानगढ़ी का पुराना इतिहास क्या है, कितना पुराना प्राचीनतम मंदिर है ये, इसके बारे में हम इनसे चर्चा करेंगे। पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में।
बहुत बहुत धन्यवाद आपके चैनल को, आपके माध्यम से। हनुमानगढ़ी अति प्राचीन स्थल है, महाराज विक्रमादित्य का बनाया हुआ। उस समय भी जिस समय अयोध्या राम जन्मभूमि का निर्माण हुआ था, पुनः महाराज विक्रमादित्य के द्वारा उसी समय हनुमानगढ़ी का भी चुनाव हुआ था, ढूंढा गया था कहाँ है हनुमानगढ़ी। वहाँ इस सम, उस समय यहाँ एक टीला हुआ करता था, उस टीले पर एक इमली का पेड़ था, उसी पर हनुमान जी की पूजा बाबा अभय रामदास जी महाराज किया करते थे। हमारे आज प्रवर्तक वही हैं जब से ढूंढा गया है। और बाबा अभय रामदास जी के समय में ही नवाब शुजाउद्दौला अवध के नवाब हुआ करते थे, उनके बेटी को कुष्ठ हो गया था। हनुमान जी की कृपा से, बाबा अभय रामदास जी की कृपा से वह ठीक हुआ था। तो यह बावन बीघा परिसर उसी काल से हनुमानगढ़ी को उन्होंने दिया था, जो कर मुक्त था, आज भी वह कर मुक्त है और उसी में हनुमानगढ़ी महाराज की सेवा पूजा होती रहती है। हनुमानगढ़ी दुनिया की सबसे बड़ी साधुओं की पीठ है। इतना साधु एक साथ दुनिया में किसी संस्था के पास कहीं भी नहीं रहते हैं।
जी अच्छा, दीपोत्सव के बारे में कुछ जानकारी हमारे दर्शकों को दीजिए। तैयारियां बहुत जोर शोर से चल रही है।
दीपोत्सव बहुत जोरदार जोरदार तरीके से चल रहा है और जब से योगी सरकार आई है, मोदी सरकार तो पहले ही आ गई थी, योगी सरकार बाद में आई है, लेकिन जब से योगी सरकार आई है तब से हिंदुत्व का वैभव चारों तरफ अपने उच्चतम स्तर को प्राप्त करता जा रहा है। नित नया, जहां तक हम सोच नहीं सकते, समझ नहीं सकते, उससे ज्यादा सरकार सोच रही है, समझ रही है और अयोध्या का उत्तरोत्तर विकास अपने चरम पर जिस तरीके से राम राज्य में रहा होगा, राम राज्य में जिस तरीके से राम जी के आने के बाद में अयोध्यावासी प्रसन्न हुए होंगे, मुझे लगता है उससे कम प्रसन्नता इस समय नहीं है।
जनपद संभल में अपराधियों के हौसले इस कदर बुलंद है कि पुलिस भी अब उनके सामने नतमस्तक सी नजर आती है। मामला रजपुरा थाना क्षेत्र के गांव भीकमपुर जैनी का है, जहां दबंगों ने घर में सोते समय धारदार हथियार से एक युवक की हत्या कर दी। वहीं सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस ने मामले की छानबीन शुरू कर दी है।
पुलिस को सूचना मिली कि ग्राम भीकमपुर में एक व्यक्ति जिसकी जिसका नाम ज्वाली पुत्र श्री राम है और जिसकी उम्र लगभग पचपन वर्ष है, उसका शव घर में एक कमरे में पड़ा हुआ है, जिसपे किसी धारदार हथियार से गले पे चोट होना बताया गया था। मौके पे तुरंत पुलिस पहुंची और मेरे द्वारा तथा अन्य अधिकारियों द्वारा घटनास्थल का निरीक्षण किया गया। साथ ही साथ मौके पे फील्ड यूनिट और साक्ष्य संकलन हेतु साइंटिफिक एविडेंस कलेक्शन के लिए सर्विलांस टीम को भी बुलाया गया है और मौके पे आसपास पूछताछ की जा रही है। बॉडी के मृत्यु का स्पष्ट कारण जानने के लिए उसको पी एम के लिए भेजा गया है।
खबर औरैया से है, जहां चोरों का खुलेआम आतंक देखने को मिल रहा है। मामला अजीतमल तहसील का है, जहां चोर एक महिला के पर्स छीनकर फरार हो गए। वहीं महिला का आरोप है कि पर्स में बैनामे के लिए दो लाख चालीस हजार रुपए और कागजात रखे थे। घटना की जानकारी होते ही पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और मामले की जांच में जुट गई है।
क्या घटना हुई आपके साथ?
पैसा चले गए।
पैसा चले गए।
हाँ, तहसील में से।
कहाँ से? अच्छा, क्या करने आप आई थी यहाँ?
प्लाट को बैनामा करा।
कितने रुपए थे?
दो लाख चालीस।
कैसे गए?
बाथरूम करने गए और बाथरूम से बाहर निकले तो ये एक आदमी ने धक्का दिया।
धक्का देने के बाद
तो इसने ऐसे जहाँ ऐसे हाथ झटका मारो, इधर को भागा।
पैसे किस में थे आपके?
पर्स में आते, बड़े पर्स में।
तो पर्स झटक के भाग गया।
हाँ।
सूचना मिली है कि एक महिला यहाँ तहसील परिसर में एक टॉयलेट बना हुआ है, वहाँ पे टॉयलेट करने गई थी। इसी बीच वो कुछ पैसे लगभग ढाई लाख के करीब वो अपने बैग में रखी थी, जिसको लेकर के कोई भाग गया है। अभी मौके पे आकर के मेरे द्वारा जांच की गई है। घटना अभी संदिग्ध प्रतीत हो रही है। उनसे पूछताछ के लिए उनको थाने ले जा रहे हैं। जो भी सच्चाई होगी उसके आधार पर विधिक कार्रवाई की जाएगी।
खबर आगरा से है, जहां पुराने विवाद को लेकर दो पक्षों में जमकर मारपीट हो गई है। मामला थाना खंदौली क्षेत्र का है, जहां पुराने विवाद में हुए कमेंट को लेकर दो पक्षों में खूनी संघर्ष हो गया और देखते ही देखते दोनों तरफ से पथराव भी शुरू हो गया और साथ ही फायरिंग भी हुई, जिसमें आधा दर्जन से ज्यादा लोग घायल हो गए। वहीं घटना की सूचना पाकर मौके पर पहुंची पुलिस ने तीन लोगों को हिरासत में ले लिया है और मामले की जांच में जुट गई है।
देखिए, कल दिनांक पाँच ग्यारह दो हज़ार तेईस को शाम को सूचना प्राप्त हुई कि थाना कस्बा कंदौली में व्यापारी मोहल्ला है, वहाँ पे शादी में बिरयानी गिरने के विवाद को लेकर के काला पुत्र जफर और उसके दोस्तों ने मिलकर फायरिंग की और इसमें एक इरफान नाम का व्यक्ति जो है वो घायल हुआ, उसकी पीठ में गोली लगी। इस सूचना पर तत्काल उसे एस एन मेडिकल कॉलेज ले जाया गया था और मुकदमा इसे पंजीकृत कर करके इसमें गिरफ्तारी की गई थी। अभी तक कुल तीन लोग गिरफ्तार हो गए हैं।
Ghaziabad में चोरों के हौसले लगातार बुलंद होते जा रहे हैं। मामला सिहानी गेट थाना क्षेत्र का है, जहां तीन मेडिकल स्टोरों में चोरों ने चोरी की घटना को अंजाम दिया और गले में रखे हजारों के कैश पर हाथ साफ कर फरार हो गए। वहीं एक मेडिकल स्टोर में लगे सी सी टी वी कैमरे में चोर घटना को अंजाम देते हुए कैद भी हो गए, जिसके आधार पर पुलिस मामले की छानबीन कर रही है।
मेरी शॉप में चोरी हुई है। परसों रात मैं ग्यारह बजे अपना मेडिकल बढ़ा के गया था। मैं घर मैं नेक्स्ट डे अपना आया और मैंने देखा कि लॉक वॉक टूटे हुए हैं। मैंने हाल ही में तुरंत चौकी में सूचना दी पुलिस वालों को। सूचना देने पर जो चौकी इंचार्ज हैं वो यहाँ पे पहुँचे। उनके सामने मैंने अपना मेडिकल ओपन किया है और उनके सामने मैंने दिखाया कि गल्ला टूटा हुआ है, उसमें कैश नहीं है। मेरा जो डेली का गल्ला था पच्चीस हज़ार रुपये, बीस से पच्चीस हज़ार रुपये समथिंग, वो इसमें से गायब थे। मैंने तुरंत अपने कैमरे के सी C T V footage check किए, उसमें दिखा कि एक बंदा बाहर है और एक बंदा अंदर आके गल्ले को तोड़ के और पैसे लेके जा रहा है। और स-, मेरे साथ ही में यहाँ पे दो मेडिकल और हैं, मतलब टोटल तीन मेडिकलों में एक साथ चोरी हुई है।
कुछ लोगों ने मेरी दुकान का शटर तोड़ के मेरे गले में से ढाई से तीन हज़ार रुपये के करीब कैश का नुकसान हुआ है।
तो ये क्या सी सी टी वी में कैद हुई है कोई घटना?
सी सी टी वी हमारे यहाँ तो लग नहीं रहा, वो तीसरा मेडिकल जो स्टोर है उसके यहाँ सी सी टी वी है, उसमें वो कैद हो गया है।
एक ही रात में तीन मेडिकल स्टोरों पर चोरी हो जाना, तो क्या कहना चाहेंगे आप पुलिस प्रशासन के लिए?
प्रशासन से मैं यही कहना चाहूँगा, पहली बात तो यहाँ पर कोई गश्त नहीं होती, रात में कुछ नहीं होता, तो इस चीज़ को बढ़ाएं और जितना जल्दी से जल्दी हो सके इन लोगों को पकड़ के हमारा हर्जाना हमें दिलाएं।
सर हमारे साथ शनिवार रात को हुई है, शटर उठाया गया है, सत्रह हज़ार रुपये थे कैश उसमें, बस वही ले गए हैं।
इसमें कोई एफ I R की है दर्ज आपने भी?
जी सर।
Ghaziabad क्राइम ब्रांच को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। मामला कवि नगर थाना क्षेत्र का है, जहां पुलिस ने दो विदेशी युवक और युवतियों को गिरफ्तार किया है। और आपको बता दें कि युवक युवती तंजानिया और नाइजीरिया के रहने वाले हैं। वहीं पुलिस ने उनके कब्जे से चार सौ ग्राम स्मैक बरामद की है। बरामद माल की कीमत लगभग बारह लाख रुपए बताई गई।
Crime branch police commissioner Ghaziabad द्वारा कल दिनांक पाँच ग्यारह दो हज़ार तेईस को कवि नगर थाना क्षेत्र से जो है दो विदेशी अंतर्राज्यीय तस्कर गिरफ्तार किए गए हैं, जिनके कब्जे से चार सौ पंद्रह ग्राम स्मैक बरामद हुई है, जिनकी अनुमानित कीमत लगभग बारह लाख रुपए है। पूछताछ में अभियुक्त इनोसेंट ने बताया कि वह नाइजीरिया का रहने वाला है। वर्ष दो हज़ार उन्नीस से जो है दिल्ली में रह रहा है। अभी वर्तमान में वो विकासपुरी कॉलोनी में रह रहा है और उनका मेन काम जो है दिल्ली एन सी आर क्षेत्र में पंजाब, शामली, मुजफ्फरनगर, नोएडा, Ghaziabad आदि क्षेत्रों में एन डी पी एस और स्मैक वगैरह की तस्करी करना है। इसके अलावा इनके साथ एक महिला मित्र की भी गिरफ्तारी हुई है। उस उस उससे पूछताछ में ये जानकारी हुई है कि पूर्व में भी ये लोग दिल्ली एन सी आर, पंजाब, शामली अन्य क्षेत्रों में भी आसपास के ये लोग स्मैक सप्लाई कर चुके हैं।
हरदोई के सवायजपुर थाना क्षेत्र में एक सराफा कारोबारी से सरे राह लूट की वारदात हुई है। तीन बदमाशों ने सराफा व्यापारी से बीस हजार की नकदी से जेवर भरा बैग लूट कर वो फरार हो गए। वहीं सूचना मिलने पर पुलिस विभाग के अधिकारी मौके पर पहुंचे और बदमाशों की तलाशी में जुट गए। पूरा मामला सवायजपुर कोतवाली क्षेत्र के औहदपुर के हड़हा गांव का बताया गया है।
सवायजपुर के ग्राम अवधपुर के निवासी हैं उमेश यादव, पुत्र श्री रामस्वरूप यादव। इनकी सर्राफा की दुकान है सवायजपुर कस्बे में। ये अपने गांव से अवधपुर से निकले थे और करीब पाँच सौ मीटर जाके अवधपुर का मजरा है हड़हा, वहाँ पे तीन व्यक्ति बैठे थे जिनके हाथ में बैट था और स्टंप था और उनको चोट पहुँचा के उनसे बाइक छीन लिया, जिसमें करीब दो हज़ार बीस हज़ार रुपये नकद और कुछ सोने और चांदी के आभूषण थे और उनकी बाइक छीन के भाग गए। इस पे तत्काल जो है पुलिस टीमों को रवाना करके सघन चेकिंग की जा रही है और अभियोग पंजीकृत करके आवश्यक विधिक कार्रवाई की।
जनपद औरैया में गौवंशों की तस्करी करने वालों का खुलेआम आतंक देखने को मिल रहा है। मामला एरवा कटरा थाना क्षेत्र का है, जहां पुलिस रात में गश्त पर निकली हुई थी तो कन्नौज लिंक रोड बॉर्डर के पास एक कंटेनर दल में फंसा पलटा मिला, जिसमें करीब सोलह गौवंश भरे हुए थे, जिसमें दो गौवंशों की मौत भी हो चुकी थी। वहीं गाड़ी में फर्जी नंबर प्लेट लगी होने के बाद पुलिस द्वारा कही गई है और कहा गया है कि गाड़ी का चेंचिस नंबर लेकर ही गाड़ी का सही नंबर पता किया जाएगा और वैधानिक कार्रवाई की जाएगी।
गश्त के दौरान पुलिस को एक कंटेनर पलटा हुआ मिला जो दलदल में पलटा हुआ है। पुलिस ने जब चेक किया तो इसमें सोलह अन्ना गोवंश थे, जिनको रात्रि के समय निकालने का प्रयास किया गया था। रात में कार्रवाई पूर्ण नहीं हो पाई थी क्योंकि कुछ इंजर्ड थे जो उठ नहीं पा रहे थे। डॉक्टर की टीम बुलाई गई है, उनको इंजेक्शन लगा लगा के निकाला जा रहा है। और दो गोवंश की मृत्यु हो गई है, जिनको उनका पोस्टमार्टम करने के बाद हम लोग उसको दफन करेंगे। और जो गाड़ी है एच आर इकसठ ए चौंसठ पैंतीस, उसको हम लोग ट्रेस कर रहे हैं।
खबर संभल से है, जहां असमोली में चीनी मिल के सत्र तेईस चौबीस के गन्ना पेराई का शुभारंभ हुआ। वहीं पूजा अर्चना के साथ जिलाधिकारी मनीष संभल और सी ई ओ संदीप वर्मा ने इसका शुभारंभ किया और साथ ही पहले गन्ना लाए किसानों को सर पर पगड़ी बांधकर और एक कंबल देकर सम्मानित भी किया है। लखनऊ स्थित इंदिरा गांधी प्रतिष्ठान में मेगा एक्सपो का आयोजन किया गया, जिसमें देश भर के रेशम और उत्तर प्रदेश के खादी और हैंडलूम के कपड़े बनाने वालों से लेकर मिट्टी की मूर्तियां बनाने वाले कारीगर भी हिस्सा ले रहे हैं। त्योहारों को देखते हुए दामों पर विशेष छूट दी जा रही है। वहीं कार्यक्रम में यू पी में रेशम पैदा करने वाले किसानों को सम्मानित करने के लिए भी बुलाया गया। आपको बता दें कि रेशम विभाग मंत्री राकेश सचान ने रेशम उत्पादकों को पच्चीस हजार और पचास हजार रुपए देकर सम्मानित भी किया है।
मेला जो है रेशम, हथकरघा, खादी, हैंडलूम, ये सब लोगों की हमारे पूरे सभी के सहयोग से ये एक्सपो का कार्यक्रम, मेगा एक्सपो का कार्यक्रम जो तीन तारीख से ग्यारह तक चलेगा और इसमें सभी विभागों के द्वारा जो ओ डी ओ पी है उनके भी स्टॉल लगे हैं, हमारे खादी के भी स्टॉल लगे हैं, केंद्रीय रेशम बोर्ड के भी हमारे रेशम से जुड़े पूरे देश से, कर्नाटक से लेकर के सभी प्रदेशों का जहां वो भी सारे स्टॉल लगे हैं।
खबर देवरिया से है, जहां मातृ शक्ति सम्मेलन का आयोजन हुआ, जिसमें मुख्य वक्ता प्रोफेसर विपुला दुबे शामिल हुए। उन्होंने कहा कि नारी सदैव शक्तिशाली रही है, उसे कमजोर या अबला मानना समाज की बड़ी भूल है।
आज देवरिया के यूनिवर्सल पब्लिक स्कूल में नारी सम्मेलन का भव्य आयोजन किया जा रहा है। मैं सबसे पहले मैं तस्वीरों में दिखाना चाहूंगा, यहाँ हजारों की संख्या में नारी सम्मेलन का आयोजन किया जा रहा है। नारी बैठी हुई हैं और अपनी अपनी बातें यहाँ रख रख रही हैं। और आपको मैं तस्वीरों में यह भी दिखाना चाहूंगा, यह मंच है जो नारी शक्ति जागरण का मंच है, जहाँ मुख्य अतिथियों का सम्मान समारोह का भी आयोजन किया जाएगा कुछ ही देर में। और यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ छात्र छात्राएं भी उपस्थित हैं जो लगातार सांस्कृतिक कार्यक्रम कर रहे हैं और करने में लगे हैं। यहाँ पर कई वॉलंटियर, कई नारी नारी शक्ति यहाँ मौजूद है, उनसे जानने की कोशिश करूंगा इसका क्या संदेश है।
धन्यवाद आपको। नारी शक्ति जागरण मंच देवरिया विभाग द्वारा आयोजित मातृ शक्ति सम्मेलन जो तीन चरणों में कार्यक्रम संपादित किया जा रहा है, जिसमें भारतीयता का भाव हो और सनातन संस्कृति को समझते हुए महिलाएं पुनः उसी प्रतिष्ठा को प्राप्त करें जो प्राचीन काल में आ रहे थे। इसलिए हम लोगों ने तीन विषय पर काम किया। पहला विषय था भारतीय चिंतन में नारी। द्वितीय विषय यह था कि जो स्थानीय समस्याएं हैं महिलाओं के, उनकी क्या स्थिति है, उनके क्या प्रश्न हैं और हम उसके लिए कौन से कार्य कर सकते हैं जिसको हम करणीय कार्य करते कहते हैं।
इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Prime TV.